पापा पेटा यही दिन देखना राय गया था पपर रुख जो पापर रुख जो पापा एक मिंट आज तू नहीं बचेगा पापा यह सब आपकी खुशी के लिए किया है मैंने मेरी खुशी के लिए वो कैसे पापा आपको तो पता ही है दिवाली आने वाली है और दिवाली पे आप रॉकेट भी जलाओगे तो पापा रॉकेट जलाने के लिए खाली बोटल की जरुद पड़ेगी ना वही घटा कर रहा हूं से अप्पू आ रहे हैं वे यह फस गया ओ ना पापा यह रोज कहा से लाया यह यह तो मैं आपके लिए लिखाया हूं अच्छा आज तक बाप से एक गलस पानी कले नहीं पूछा आज रोज लिए आया अरे भाई साथ छोड़ो यह सब बाते और बताओ बेटा क्या सोचा है आगे लाइस में क्या करोगे अंगल कुछ भी करूँगा पर आपकी तरह दूसरों के बच्चों से यह कोशन नहीं पूछूँगा यह नहीं यह और सुरी है ठीक है तो भाई साथ चलता हूं मैं ठीक है अंगल नमस्ते माबापका नाम रोशन करना और बहुत तरक्य करना लाइफ में अच्छा आप बर्दास कर लोगे अंजी बताये क्या प्रॉबलम है आपकी चला भे साथ मुझे अपनी बीवी से तलाग चीए अच्छा पर क्यूं साथ मेरी बीवी मुझे से लस्तन शिलवाती है प्याज कटवाती है और तो और बरतन भी दुलवाती है अच्छा अच्छा मेरे पाल इसका इलाज है जिसमें तुमको तलाग भी नहीं लेना पड़ेगा और कुमारा काम भी हो जाएगा क्या बात कर रही हो सर बताओना मुझे फिर 110 रुपे दोगे तो बताऊंगा एक मिनट लेखब में क्या करता ये लो अरे बहुत ही असान है लस्तन को छीलने से पहले उसको सोड़ा गरम कर लेना असानी से छील जाएंगे और प्याज को फ्रिज में रख जाना 10 मिनट तो फिर जब तुम काटोगे तो आंक में से आसू नहीं आएंगे और बरतन का तो एक बड़ा सा टब लेना जिसमें 10 मिनट के लिए अपने बरतन डुबा के रख देना और जब तुम धोगे तो आसानी से दुझ जाएंगे ठीक है सर समझ गया मैं सबका यही हाल है सर मेरा एक कोशन है जिस बात के फ्रंट मेंचर होगे तुम सारे कोशन तो तुम टीचर से पूछते हो बैक बेंचर से सीखो कुछ पूरे साल कुछ नहीं पूछते है फिर भी पास हो जाते है अब पूछो क्या पूछता था गेम तो हराई दिया है सर विश्म में सबसे ज़्यादा बारिश कहा होती है तुझे इतना भी नहीं पता जमीन पे होती है और कोई कोशन पूछन है तो बता बीच में डिस्टब मत करियो क्यों नहीं आँ सर एक कोशन और है इंडिया में सबसे ज़्यादा गाजर कहा होती है ये भी नहीं पता तरको जमीन पूछते है आप अहां से जानी बाबा बिल्कुली अनपड़ो